कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala क्लासेस को और करें अपने CGPSC एंड व्यापम का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC pathshala में। CGPSC e-pathshala के सभी सब्सक्राइबर्स को नौ वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। यह नया साल आप सभी के लिए कुशल और मंगलमय हो। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स में एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जैसे कि आप सभी देख रहे होंगे कि CGPSC e pathshala YouTube channel पर सब्सक्राइबर्स की संख्या 97,000 यानी कि सत्तानवे हज़ार क्रॉस हो चुकी है। जल्द ही हम एक लाख सब्सक्राइबर क्रॉस करने वाले हैं। लेकिन मैंने ये देखा है कि आप में से बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो हमारे चैनल की वीडियो को देखते तो है, लेकिन उन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। लगभग 35% स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। हमारे वीडियो देख तो रहे हैं लेकिन उन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। तो उन सभी स्टूडेंट से मेरा यह रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा सा समय निकाल करके अगर हमारे द्वारा दिया जा रहा कंटेंट, हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो थोड़ा सा समय निकाल करके अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जल्द से जल्द हम एक लाख सब्सक्राइबर काउंट को क्रॉस कर सके। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का हम टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं दिसंबर 2022 के करंट अफेयर्स को। CGPSC e-pathshala के द्वारा हर साल की तरह इस साल भी करंट अफेयर का मैगजीन मार्केट में ला दिया गया है। ठीक है, ये जो आपका मैगजीन है आपके नजदीकी बुक डिपो में अवेलेबल हो जाएगा। अगले स्लाइड में आपको पता चल जाएगा कौन कौन से बुक डिपो में, किस किस जिले के बुक डिपो में ये बुक अवेलेबल है। ये करंट अफेयर का मैगजीन आपको इन बुक डिपो में मिल जाएगा। आप वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं कि किस जिले के कौन से बुक डिपो में ये बुक आपको अवेलेबल होगा। ठीक है, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, रायगढ़, कोरबा, दंतेवाड़ा, ठीक है, आपका पेंड्रा, जगदलपुर, कांकेर, धमतरी, इन जिलों के बुक डिपो में बुक अवेलेबल है। और बहुत से ऐसे जिले हैं जहां पर हमारे बुक नहीं पहुंच पाए हैं, तो वो हमारे इस CG Books Kart mobile app को डाउनलोड कर लीजिए या W W W dot C G books cart dot com में जा करके आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं हमारे इस बुक को। ठीक है, बुक आपको कुरियर के माध्यम से होम डिलीवर कराया जाएगा। चलिए टॉपिक पे आते हैं, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपका खेलो इंडिया सेंटर। अभी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा छत्तीसगढ़ में सात खेलो इंडिया सेंटर को अप्रूवल दिया गया है। देखिए, हमारे प्रदेश सरकार के छत्तीसगढ़ खेल एवं युवा कल्याण, छत्तीसगढ़ खेल एवं युवा कल्याण विभाग के द्वारा प्रस्ताव बना करके भेजा गया था भारतीय खेल प्राधिकरण को। ठीक है, भारतीय खेल प्राधिकरण को प्रस्ताव बना करके भेजा गया था और भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा यह इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका खेलो इंडिया सेंटर है, ये खेलो इंडिया स्कीम के तहत इन खेलो इंडिया सेंटर की स्थापना की जा रही है। ठीक है, अभी हाल ही में भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा छत्तीसगढ़ में सात, टोटल सात, सेवन खेलो इंडिया सेंटर को मंजूरी मिली है, ठीक है। और जो खेलो इंडिया, जो आपका खेलो इंडिया सेंटर है, ये 2023 से शुरू होंगे, यानी कि इस साल जो है ये सभी के सभी सातों खेलो इंडिया सेंटर शुरू हो जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, इस मंजूरी के साथ, यानी कि सात खेलो इंडिया सेंटर के मंजूरी के साथ अब छत्तीसगढ़ में खेलो इंडिया स्कीम के तहत कुल केंद्रों की संख्या चौदह हो गई है। कुल केंद्रों की संख्या चौदह हो गई है। देखिए, अभी सात को मंजूरी मिली है, इससे पहले सात को और मंजूरी मिल चुकी थी, तो सात और सात कितना हो गया, चौदह, ठीक है। Seven plus seven is equal to fourteen, चौदह खेलो इंडिया सेंटर, ठीक है। अब देखिए, अभी हाल ही में जो सात को जो मंजूरी मिली है वो कौन कौन से है और कहां कहां पर स्थापित होंगे। सबसे पहले बालोद में स्थापित होगा आपका वेट लिफ्टिंग, वेट लिफ्टिंग खेल से संबंधित खेलो इंडिया सेंटर। बलौदा बाजार में आपके फुटबॉल से संबंधित आपका खेलो इंडिया सेंटर स्थापित होगा। पाटन दुर्ग में कबड्डी, कांकेर में खो खो, रायपुर में वेट लिफ्टिंग, रायगढ़ में बैडमिंटन और सुकमा में फुटबॉल से संबंधित खेलो इंडिया सेंटर की स्थापना की जाएगी। इससे पूर्व ध्यान दीजिएगा, इससे पहले जो है केंद्र सरकार के द्वारा शिवतराई बिलासपुर में तीरंदाजी सेंटर, बीजापुर में तीरंदाजी सेंटर, राजनांदगांव में हॉकी सेंटर, जशपुर में हॉकी सेंटर, गरियाबंद में वॉलीबॉल सेंटर, नारायणपुर में मलखम और अंबिकापुर सरगुजा में फुटबॉल खेल से संबंधित खेलो इंडिया सेंटर प्रारंभ करने की स्वीकृति पहले ही प्राप्त हो चुकी है छत्तीसगढ़ को। अभी सात और की स्वीकृति प्राप्त हुई है। तो इस प्रकार से 2023 में छत्तीसगढ़ में खेलो इंडिया सेंटर की संख्या कितनी हो गई, 14। याद रखिएगा, टोटल अब हमारे छत्तीसगढ़ में खेलो इंडिया सेंटर की संख्या कितनी हो गई, चौदह। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना कहां कहां पे हो सकता है मैच द फॉलोइंग में दे दे। यहां पे आपके संबंधित खेल खेलो इंडिया सेंटर सुमिलित कीजिए, ठीक है, कौन सा युग्म सत्य है असत्य है, ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, देश की सबसे बड़ी भगवान चंद्र प्रभ की पद्मासन प्रतिमा, पद्मासन यानी कि बैठी हुई प्रतिमा। मेरे को याद है जब मैंने यूट्यूब पर वीडियो बनाना शुरू किया था और सबसे पहला वीडियो था मेरा छत्तीसगढ़ करंट अफेयर का। छत्तीसगढ़ करंट अफेयर के पहले वीडियो का पहला टॉपिक था मेरा यह भगवान चंद्रप्रभ की प्रतिमा वाला, ठीक है। मेरे को अच्छे से याद है, आ, मैंने 2017 या 18 में, आई थिंक सत्रह या 18 है शायद साल, जब मैंने पहली बार यूट्यूब पे वीडियो बनाया था और मेरे मेरे वीडियो का पहला ही टॉपिक था करंट अफेयर का चंद्रप्रभ की पद्मासन प्रतिमा। तो उस समय से लेकर के अभी हाल ही में ये जो आपका मंदिर है, ये इनका जो आपका मंदिर है ये बनकर के तैयार हुआ है, ठीक है। तो देखिए, देश की सबसे बड़ी भगवान चंद्रप्रभ की पद्मासन प्रतिमा ये कहां पर है? ये दुर्ग जिले में है। दुर्ग जिले में नासिया तीर्थ इंपॉर्टेंट है, याद रखना। नासिया तीर्थ किस जिले में है? दुर्ग जिले में है। किस नदी के तट पर है पूछा जाए तो शिवनाथ नदी के तट पर स्थित है आपका नासिया तीर्थ। नासिया तीर्थ किस धर्म से संबंधित है पूछा जाए तो जैन धर्म से संबंधित है आपका नासिया तीर्थ। देखिए जो हमारा दुर्ग जिला है, दुर्ग जिले में जो नगपुरा है वो भी आपके जैन धर्म से ही संबंधित है, जैन धर्म का प्रमुख केंद्र है। अभी नासिया तीर्थ विकसित किया गया है दुर्ग जिले में। दुर्ग जिले का नासिया तीर्थ जो कि जैन धर्म से संबंधित है, यहां पर भगवान पद्मा, भगवान चंद्र प्रभ, प्रभ की देश की सबसे ऊंची पद्मासन प्रतिमा है। पद्मासन यानी कि बैठी हुई प्रतिमा, ठीक है, पद्मासन प्रतिमा है। देखिए ये जो आपके भगवान चंद्रप्रभ है ये आठवें जैन तीर्थंकर है। आप सभी को पता होगा कि जो जैन धर्म है इसमें टोटल 24 तीर्थंकर हुए। 24वें नंबर के तीर्थंकर महावीर स्वामी, पहले तीर्थंकर है आपके ऋषभ देव, तो वैसे ही आठवें नंबर के जैन तीर्थंकर है आपके चंद्रप्रभ। चंद्रप्रभ जिनका प्रतीक चिन्ह, हर एक आपके जैन तीर्थंकर का अपना एक प्रतीक चिन्ह होता है। महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह सिंह, ऋषभ देव का प्रतीक चिन्ह आपका बैल, तो वैसे ही हर एक आपके जैन तीर्थंकर का अपना एक प्रतीक चिन्ह होता है। तो आठवें जैन तीर्थंकर है आपके चंद्रप्रभ, जिनका प्रतीक चिन्ह है चंद्रमा या वर्धमान चंद्रमा लिखा हुआ आपको मिलेगा, ठीक है, वर्धमान चंद्रमा, ठीक। इनकी जो है प्रतिमा, प्रतिमा जो स्थापित हुई है उनकी ऊंचाई है 21 फीट 11 इंच, 21 फीट 11 इंच की यह प्रतिमा है। इसका जो निर्माण है ये बिजौरिया राजस्थान से लाए गए लाल एकाश्म पाषाण से हुआ है, यानी कि राजस्थान से एक बहुत विशाल सा पत्थर लाया गया था जो कि लाल कलर का था, ठीक है, उसको तराश करके एकाश्म पत्थर यानी कि एक बड़े पत्थर को तराश करके उसको प्रतिमा का रूप दिया गया है, ठीक है। हाल ही में भगवान चंद्रप्रभ का महामस्तकाभिषेक व कलशारोहण हुआ है, यानी कि इस मंदिर का उद्घाटन हुआ है, ठीक है। यह देश की सबसे बड़ी भगवान चंद्रप्रभ की पद्मासन प्रतिमा है, यानी कि बैठी हुई प्रतिमा है। इसी के साथ इसी के साथ ग्यारह ग्यारह फीट के ग्यारह ग्यारह फीट के पारसनाथ और मुनि सुव्रतनाथ की प्रतिमा भी इस मंदिर में स्थापित है, ठीक। दुर्ग जिला का जो आपका नगपुरा तीर्थ है ये तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ से संबंधित है। तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ से संबंधित है आपके नगपुरा तीर्थ, जो कि जैन धर्म से संबंधित है। प्रश्न क्या क्या पूछ सकता है कि नासिया तीर्थ किस जिले में है? दुर्ग जिले में है। नासिया तीर्थ किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से संबंधित है। नासिया तीर्थ में किस जैन तीर्थंकर की प्रतिमा है? तो आठवें जैन तीर्थंकर चंद्रप्रभ की प्रतिमा है, जिनका प्रतीक चिन्ह क्या है? वर्धमान चंद्रमा। ये जो आपके चंद्रप्रभ की जो प्रतिमा है ये देश की सबसे ऊंची प्रतिमा है, ठीक है, यानी कि भगवान चंद्रप्रभ की देश की सबसे ऊंची पद्मासन प्रतिमा है। नेक्स्ट देखिए, क्रोमियम और निकल ब्लॉक नीलामी, ये इंपॉर्टेंट है।
हाल ही में आपके क्रोमियम और निकल ब्लॉक की नीलामी हुई है हमारे छत्तीसगढ़ में। देखिए, ये जो आपके क्रोमियम और निकल, ये दोनों के दोनों धातु है, इसकी उपलब्धता है आपके महासमुंद जिले में। महासमुंद जिले में इसका भंडारण है। ध्यान दीजिएगा, महासमुंद जिले के केलवार डबरी और भालूकोना दो जगह है, दो ब्लॉक है जहां पे इस क्रोमियम और निकल का भंडारण है। क्रोमियम और निकल दोनों के दोनों मिश्र धातु बनाने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। इसके साथ साथ जो क्रोमियम है, इसके साथ साथ जो आपका क्रोमियम है ये आ, लोहे के साथ मिला करके उसे धब्बा रहित लोहा बनाने के लिए, यानी कि स्टेनलेस स्टील लोहा बनाने के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो ये क्रोमियम और निकल का जो भंडारण है ये हमारे छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले में है। छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले के केलवार डबरी और भालूकोना में इसका भंडारण है। हाल ही में चर्चा में यह क्यों रहा? क्योंकि ये जो आपका केलवार डबरी है, ये केलवार डबरी ब्लॉक की ऑनलाइन नीलामी की गई और ये जो ऑनलाइन नीलामी है ये इस इस नीलामी का ठेका प्रदान किया गया है आपके वेदांता ग्रुप्स को। अगले 30 साल के लिए, अगले 30 साल के लिए वो इस केलवार डबरी में इस क्रोमियम और निकल का उत्खनन करेगा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में क्रोमियम और निकल का भंडारण किस जिले में है पूछा जाए तो महासमुंद जिले में। केलवार डबरी में किस आपके खनिज का भंडारण पूछा जाए तो क्रोमियम और निकल। भालूकोना आपका खनिज भंडारण क्षेत्र ये किस जिले में पूछा जाए तो महासमुंद जिले में, ठीक है। केलवार डबरी क्रोमियम और निकल भंडारण क्षेत्र का जो आपका पट्टा है या उसका जो ठेका है ये किसे प्रदान किया गया है? वेदांता ग्रुप को। वेदांता ग्रुप अगले 30 साल के अवधि के लिए यहां पर उत्खनन करेगा, ठीक है। इतने सारे फैक्ट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है वंदे भारत एक्सप्रेस। वंदे भारत एक्सप्रेस काफी चर्चा में रहा, ध्यान दीजिएगा। अभी ये जो है 11 दिसंबर 2022 को, ये भी आपके छत्तीसगढ़ करंट अफेयर के मैगजीन में ये सारा इंक्लूडेड है, ये पहले ही आपके उसमें टाइप करके पब्लिश कर दिया गया है। वंदे भारत एक्सप्रेस, इसका उद्घाटन किया गया है आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नागपुर रेलवे स्टेशन से। नागपुर रेलवे स्टेशन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 11 दिसंबर 2022 को, 11 दिसंबर 2022 को वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन किया गया। ध्यान दीजिएगा, ये हमारे छत्तीसगढ़ से होकर चलने वाला पहला वंदे भारत एक्सप्रेस है। ये देखिए, ये इसका जो उद्घाटन है ये 11 दिसंबर 2022 को हुआ, जबकि यात्रियों ने इसमें सफर करना प्रारंभ किया अगले दिन से 12 दिसंबर 2022 को, ठीक है। ये जो वंदे भारत एक्सप्रेस है ये बिलासपुर से नागपुर के मध्य चलेगा, बिलासपुर टू नागपुर, नागपुर टू बिलासपुर, ठीक। इस ट्रेन के नंबर है बीस आठ सौ पच्चीस, बीस आठ सौ छब्बीस, याद रखने की जरूरत नहीं है, फैक्ट के लिए है, ठीक है। एक बिलासपुर से नागपुर के लिए और दूसरा नागपुर से बिलासपुर के लिए। देखिए, इसकी जो स्पीड स्वीकृति है वंदे भारत एक्सप्रेस की जो स्पीड स्वीकृति है वो है 130 किलोमीटर प्रति घंटा मैक्सिमम। इसका परिचालन सप्ताह में छह दिन किया जाएगा, शनिवार छोड़ करके, ठीक है, सोमवार से शुक्रवार और रविवार, शनिवार छोड़ करके सप्ताह में छह दिन परिचालन।
इसकी क्षमता यानी कि इस वंदे भारत एक्सप्रेस में एक बार में 1128 यात्री बैठ करके सफर कर सकते हैं। इसमें टोटल 16 कोच है। टोटल कोच की संख्या कितनी है? 16। इसमें इंजन नहीं है। क्या नहीं है? इंजन नहीं है। इंजन रहित, इंजन रहित आपका ये एक्सप्रेस है। इसमें इंजन नहीं है, यह इंजन रहित एक्सप्रेस है, ठीक है। टोटल एक बार में 1128 यात्री बैठकर सफर कर सकते हैं। इसका स्टॉपेज कहां कहां है यह भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी हाईलाइट में था, इससे क्वेश्चन बनेगा। बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, गोंदिया और नागपुर। शुरू में राजनांदगांव को शामिल नहीं किया गया था, लेकिन बाद में राजनांदगांव में भी इसका स्टॉपेज दिया गया। टोटल छह स्टेशनों में से होकर के ये ट्रेन चलता है, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, गोंदिया और नागपुर, ठीक है। विशेष क्या है, केंद्र सरकार ने रेल बजट में, यानी कि इस साल जो केंद्रीय बजट आया था 2022-23, उसमें टोटल 400 वंदे भारत ट्रेन चलाने की घोषणा की थी। छत्तीसगढ़ के लिए टोटल दो वंदे भारत वंदे भारत एक्सप्रेस की स्वीकृति है, जिसमें से एक का परिचालन प्रारंभ हो चुका है। ध्यान दीजिए, यह बिना लोकोमोटिव इंजन के रेलवे ट्रैक पर दौड़ती है, यानी कि इसमें क्या है, इसमें इंजन नहीं है, बिना इंजन की यह एक्सप्रेस है। तो वंदे भारत एक्सप्रेस जिसका परिचालन आपके रायपुर से नागपुर के मध्य हो रहा है, सप्ताह में छह दिन चलती है। मैक्सिमम कैपेसिटी जो है, मैक्सिमम स्पीड 100, 130 किलोमीटर इसकी प्रति घंटा है। एक बार में 1128 यात्री बैठ के इसमें सफर कर सकते हैं। टोटल 16 कोच है, ठीक है, टोटल 16 कोच है, इस ट्रेन में इंजन नहीं है। तो इतने सारे फैक्टर याद रखना है। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नागपुर रेलवे स्टेशन से किया गया था, जबकि ये जो है इसमें इसमें यात्रियों ने सफर करना प्रारंभ किया था अगले दिन 12 दिसंबर 2022 से, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मध्य भारत की सबसे बड़ी जैन दादा बाड़ी। जैन दादा बाड़ी ये स्थापित किया गया है आपके रायपुर में। रायपुर में पहली पहले से ये दादाबाड़ी मौजूद था, जो कि जैन धर्म का एक प्रमुख केंद्र है। इसका जीर्णोद्धार किया गया। ये कहां पर मौजूद है? एमजी रोड में स्थित 150 साल पुरानी दादाबाड़ी। यहां पर पंद्रहवें जैन तीर्थंकर धर्मराज, जिनका प्रतीक चिन्ह है वज्रदंड, यहां पे जो है पंद्रहवें जैन तीर्थंकर धर्मराज की प्रतिमा है, ठीक है। इसका लोकार्पण मार्च 2023 में होना संभावित है। विशेष क्या है, यह प्रदेश की इकलौती पंच शिखर यानी कि पांच शिखर वाली मंदिर है। इसकी ऊंचाई इक्यावन फीट तथा यह बाईस हजार वर्ग फीट पर फैला इसका विस्तार है। यहां पर 600 श्रावक एवं श्राविकाओं के ठहरने की जगह है, यानी कि जो जैन धर्म के प्रचार प्रसार के लिए जो श्रावक श्राविकाएं घूमते हैं उनके ठहरने की व्यवस्था है यहां पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय योजना। ये भी आपके करंट अफेयर के मैगजीन में है, आप देख सकते हैं। देखिए, ये जो आपका स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय योजना है, इसे कुछ इंपॉर्टेंट डाटा है।
छत्तीसगढ़ में कुल 718 718 शालाओं को स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय बनाए जाने के लिए चिन्हांकित किया गया है। ठीक है, ये जो आंकड़ा है ये आंकड़ा आपका दिसंबर 2022 तक का है। ठीक है, ध्यान देना। प्रदेश के 718 शालाओं को स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय के अंतर्गत शामिल करने के लिए चिन्हांकित किया गया है। ठीक है, जिसमें से अंग्रेजी माध्यम के कुल संचलित शालाएं यानी कि चिन्हांकित तो 718 किया गया है, लेकिन वर्तमान में टोटल दो अंग्रेजी माध्यम की शालाएं संचालित है, जबकि 32 हिंदी माध्यम की शालाएं संचालित है और चार सौ उनचालीस नए सत्र में प्रस्तावित है। ठीक है, <coughs> देखिए ये सभी को आप जोड़ेंगे तो टोटल 718 मिल जाएगा। यहां पर क्या कहा जा रहा है, टोटल 718 विद्यालयों का चयन किया गया है। किसके लिए? स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय योजना के लिए। हिंदी अंग्रेजी माध्यम नहीं बोल रहा है। अभी एट प्रेजेंट दिसंबर 2022 तक की स्थिति में अंग्रेजी माध्यम के टोटल दो शालाएं संचालित है, हिंदी माध्यम के टोटल 32 शालाएं संचालित है। इन सभी शालाओं में टोटल 2.5260 यानी कि दो लाख बावन हजार छह सौ विद्यार्थी इस इन शालाओं के माध्यम से लाभान्वित हो रहे हैं। आगामी सत्र में यानी कि 2023-24 में टोटल आपके चार सौ उनचालीस नए विद्यालय प्रस्तावित है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसकी शुरुआत हुई थी स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय योजना की शुरुआत हुई थी 1 नवंबर 2020 से। 1 नवंबर 2020 से इसकी शुरुआत हुई थी। इसमें कक्षा पहली से लेकर के बारहवीं तक की पढ़ाई कराई जाती है। इसमें जो है प्रति प्रत्येक कक्षा में इसमें 50 सीट होते हैं। पहले में पहले जो है इसमें सीट की संख्या 40 थी, लेकिन इसे बढ़ा करके 50 कर दी गई है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री मितान योजना। मुख्यमंत्री मितान योजना इसकी शुरुआत हुई थी 1 मई 2022 को। अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत की गई। मुख्यमंत्री मितान योजना के माध्यम से तेरह प्रकार की सरकारी सेवाएं सेवाओं की घर पहुंच सुविधा प्रदान की जाती है। तेरह प्रकार की सरकारी सुविधाएं, कौन कौन सी सुविधाएं हैं? देखिए, तेरह प्रकार की सेवाएं जो कि नागरिकों के, जैसे आपका मूल आ, मूल निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, दस्तावेज की नकल, गैर डिजिटाइजेशन, विवाह पंजीकरण, जन्म प्रमाण पत्र, दुकान और स्थान का पंजीकरण, जन्म प्रमाण पत्र सुधार, मृत्यु प्रमाण पत्र सुधार, विवाह प्रमाण पत्र सुधार, तो टोटल तेरह प्रकार की सरकारी सेवाओं की घर पहुंच सुविधा प्रदान किया जाता है इस मुख्यमंत्री मितान योजना के माध्यम से। ये जो आपकी योजना है ये प्रदेश के चौदह नगर निगम में लागू है। ग्रामीण क्षेत्र में अभी ये लागू नहीं हुआ है। प्रदेश के चौदह नगर निगमों में यह आपके मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत की गई है। आगे आने वाले समय में इसका विस्तार किया जाएगा। इसके लिए टोल फ्री नंबर जारी किया गया है वन फोर फाइव फोर फाइव, ठीक है, वन फोर फाइव फोर फाइव। इस पे कॉल करके आप जो भी डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं वो मितान को बता सकते हैं। वो उसके उनके द्वारा एक रिप्रेजेंटेटिव यानी कि मितान आपके घर में आकर के जरूरी दस्तावेज कलेक्ट करके ले, ले जाएगा और एक समय के बाद आपका डॉक्यूमेंट आपके घर में पहुंचा दिया जाएगा। ठीक है, देखिए ये अभी हाल ही में चर्चा में क्यों रहा, इसे हम मई महीने करंट अफेयर पे कवर कर चुके हैं।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा एक एक नवंबर 2022 को घोषणा किया गया कि पांच साल तक के बच्चों का आधार कार्ड, ठीक है, और 18 दिसंबर 2022 को घोषणा किया गया कि पैन कार्ड भी इस आपके मितान योजना के अंतर्गत बनाया जाएगा, ठीक है। <coughs> अभी हाल ही में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा 18 दिसंबर 2022 को घोषणा किया गया कि मितान योजना के माध्यम से, यानी कि आपके मितान कॉल सेंटर में कॉल करके आप पैन कार्ड भी बनवा सकते हैं और पांच साल तक के बच्चों का आधार कार्ड भी बनाया जा सकता है। यह घोषणा किया गया था एक नवंबर 2022 को और 18 दिसंबर 2022 को, यानी कि जब आपके गुरु घासीदास जी का जन्म महोत्सव मनाया जाता है, उस डेट में आपका पैन कार्ड बनाए जाने की घोषणा की गई थी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। इस कारण से हाईलाइट में था। इस डेट को याद रखिएगा, प्रश्न पूछा जाएगा कि मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत कब हुई। एक मई 2022 को मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत हुई, जिसमें तेरह प्रकार के जरूरी दस्तावेज बनाए जाते हैं। दो और शामिल किया गया है, पांच साल तक के बच्चों का आधार कार्ड और आपके पैन कार्ड, इसे भी शामिल किया गया है, ठीक है। ये भी आपके करंट अफेयर के मैगजीन में इसे भी इंक्लूड कर दिया गया था, ठीक है। ये भी अपडेट है, पूरा अपडेट अपडेशन के साथ है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके लघु वनोपज उत्पाद पार्क, ये इंपॉर्टेंट है। लघु वनोपज उत्पाद पार्क ये स्थापित किया गया है आपके देवभोग, देवभोग में एक इंदा गांव है, गरियाबंद जिले के देवभोग के इंदा गांव में अभी हाल ही में भूमि पूजन किया गया है। 6 दिसंबर 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा लघु वन उपज उत्पाद के उत्पाद पार्क, जिसका अन्य नाम है ग्रामीण उद्यम पार्क, ठीक है, ग्रामीण उद्यम पार्क, इसके लिए भूमि पूजन किया गया है। यहां पर प्रस्तावित है, ठीक है, भूमि पूजन हो चुका है, प्रस्तावित है। क्या है? लघु वन उपज उत्पाद ग्रामीण उद्यम पार्क, ये इसका पूरा नाम है। यहां पे देखिए वन परिक्षेत्र, इंदा गांव वन परिक्षेत्र के अंतर्गत बहुतायत मात्रा में लघु वन उपज जैसे महुआ फूल, सूखा चिरौंजी, गुठली, दाल, महुआ बीज, लाख इत्यादि वन उपज यहां पर पाए जाते हैं। उद्देश्य क्या है? इस क्षेत्र में पाए जाने वाले कच्चे माल यानी कि वन उपज की उपलब्धता को देखते हुए उसका मूल्यवर्धन करना, मूल्यवर्धन करना यानी कि वन उपज का प्रोसेसिंग करके उसके अलग-अलग प्रोडक्ट बनाना। देखिए यहां पर अलग-अलग प्रोसेसिंग यूनिट स्थापित किए जाएंगे, जैसे कि चिरौंजी प्रोसेसिंग यूनिट, प्रसंस्करण केंद्र, लाख प्रसंस्करण केंद्र, दाल प्रसंस्करण केंद्र, नीम, महुआ, कुसुम तेल प्रसंस्करण केंद्र, मसाला प्रसंस्करण केंद्र, यानी कि एक ही स्थान पर बहुत सारे प्रोसेसिंग यूनिट इसमें स्थापित किए जा रहे हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि ग्राम उद्यम पार्क या फिर आपका लघु वन उपज उत्पाद ग्रामीण उद्यम पार्क कहां पर स्थापित किया गया या कहां पर प्रस्तावित है? गरियाबंद जिले के देवभोग के इंदा गांव में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। इसका भूमि पूजन किया गया है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका Bhoramdev ethanol plant. Bhoramdev ethanol plant ये कवर्धा जिले में, ठीक है, कवर्धा जिले में उम्मीद है कि ये जनवरी 2023 तक, जनवरी 2023 तक यहां पर उत्पादन प्रारंभ हो जाएगा।
एथेनॉल, ये भोरमदेव एथेनॉल प्लांट क्या है, जो गन्ना है, ठीक है, गन्ना से शक्कर निकलने के बाद जो मोलासिस बचता है उस मोलासिस से एथेनॉल बनाने का यह पहला प्लांट होगा। इसका उत्पादन शुरू होने वाला है जनवरी 2023 से, ठीक है। इसकी क्षमता क्या है, यहां पर जो एथेनॉल प्लांट स्थापित हो रहा है इससे अस्सी हजार लीटर एथेनॉल प्रतिदिन उत्पादन किया जाएगा, ठीक है। योजना क्या है, प्रदेश में पेट्रोल में एथेनॉल की मात्रा बढ़ाकर 20% करने का टारगेट है, जो कि अभी 8.5% है। देखिए अभी जो है पेट्रोल का कीमत लगातार बढ़ रहा है, तो पेट्रोल की लगातार बढ़ती हुई कीमतों को देखते हुए और पेट्रोल की मांग को देखते हुए पेट्रोल में जो है केंद्र सरकार एथेनॉल मिलाने का परमिशन देती है मात्रा बढ़ाने के लिए, ठीक है। केंद्र सरकार के द्वारा मैक्सिमम पेट्रोल में 10% एथेनॉल मिलाने की अनुमति है, ठीक है, मैक्सिमम 10% मिलाने की अनुमति है। अभी हमारे छत्तीसगढ़ में 8.5% एथेनॉल मिलाया जाता है, ठीक है, लेकिन इसे बढ़ाकर के 20% करने का टारगेट है। क्यों? क्योंकि अगर प्लांट स्थापित हो जाएगा तो एथेनॉल की मात्रा छत्तीसगढ़ में ज्यादा हो जाएगी, और मात्रा ज्यादा होगी तो प्रदेश सरकार की योजना है कि वो केंद्र सरकार से 20% एथेनॉल मिलाने का, ठीक है, एथेनॉल की मात्रा बढ़ाकर 20% करने का टारगेट है आपकी छत्तीसगढ़ सरकार का, ठीक है। ये तो बात हो गया आपके गन्ने से एथेनॉल। इसके अलावा अन्य प्रोजेक्ट की अगर हम बात करें तो धान और मक्के यानी कि अनाज से एथेनॉल बनाना भी प्रस्तावित है। स्थापना की मंजूरी प्रदान कर दी गई है। एक है पथर्रा गांव जो कि बेमेतरा में है और दूसरा है जमीरा गांव जो कि लुंड्रा सरगुजा में है। यहां पर भी धान और मक्के से एथेनॉल बनाए जाने का प्लांट प्रस्तावित है। एथेनॉल का उत्पादन 2.65 लाख लीटर प्रतिदिन किया जाएगा इन प्लांट के माध्यम से। इससे जो है बिजली उत्पादन भी किया जाएगा 6 मेगावाट बिजली का, यह भी प्रस्तावित है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है भानुप्रतापपुर विधानसभा सीट उपचुनाव। भानुप्रतापपुर विधानसभा सीट उपचुनाव अभी आप सभी को पता होगा कि जो हमारे प्रदेश के विधानसभा के उपाध्यक्ष थे आपके मनोज मंडावी जी, ठीक है, अभी हमारे प्रदेश में जो है पांचवी विधानसभा है, पांचवी विधानसभा के उपाध्यक्ष थे, उपाध्यक्ष वो थे आपके मनोज मंडावी जी, ठीक, मनोज मंडावी जी जिनका हाल ही में निधन हो गया, जिसके पश्चात भानु, ये जो आपके भानु, ये जो आपके मनोज मंडावी जी थे ये भानु प्रताप विधानसभा सीट से विधायक थे। उनके निधन के पश्चात भानु प्रतापपुर विधानसभा सीट हो गई आपकी रिक्त, खाली हो गई, जिस कारण से यहां पर आपका उपचुनाव कराया गया, ठीक है। तो देखिए इस भानु प्रतापपुर विधानसभा सीट में हुए उपचुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी सावित्री मंडावी जी विजयी हुई, ठीक है। ये जो सावित्री मंडावी जी जो है ये मनोज मंडावी जी की ही पत्नी है, ठीक है, मनोज मंडावी जी की ही पत्नी है, जो कि इस भानु प्रताप विधानसभा सीट में विजयी हुई, ये कांग्रेस प्रत्याशी है, ठीक है। अगर हम बात करें वर्तमान विधानसभा में राजनीतिक दलों की स्थिति की, तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि कांग्रेस के इकहत्तर विधायक है, बीजेपी के चौदह, जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के तीन और बहुजन समाजवादी पार्टी के दो, टोटल नब्बे विधायक है। और ध्यान दीजिएगा, आपके सावित्री मंडावी जी के विधायक बनने के पश्चात अब हमारे विधानसभा में महिला विधायकों की संख्या हो गई है सोलह, ठीक है। महिला विधायकों की संख्या कितनी हो गई है? सोलह, इसे भी याद रखना है, ठीक है। सोलह महिला विधायकों का प्रतिनिधित्व है हमारे छत्तीसगढ़ विधानसभा में, इंपॉर्टेंट है, ठीक। देखिए अगर हम बात करें तो जब से यानी कि जब आपका चुनाव हुआ था दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार अठारह में भूपेश बघेल जी की सरकार बनी थी, तब से लेकर के अब तक टोटल पांच बार जो है उपचुनाव हो चुके हैं। सबसे पहले आपका चित्रकूट, चित्रकूट में आपके दीपक बैज थे जो कि कांग्रेस प्रत्याशी थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया, ठीक है, उन्होंने इस्तीफा दे दिया, जिसके पश्चात ये रिक्त हुआ। तो बाद में जो है कांग्रेस प्रत्याशी रामजन सॉरी राजमन बेंजाम जो है ये आपके आ, इस आ, सीट से, चित्रकूट सीट से विधायक बने। दंतेवाड़ा में जो भीमा मंडावी थे, भीमा मंडावी जो कि बीजेपी कैंडिडेट थे, नक्सलियों के द्वारा इनकी हत्या कर दी गई, तो इनके स्थान पर कांग्रेस कैंडिडेट देवती कर्मा ये जो है आपके विधायक बनी। बरवाही से थे आपके अजीत जोगी जी जो कि छत्तीसगढ़ के प्रथम आपके मुख्यमंत्री भी थे, इनके निधन हो गया और इनके निधन के पश्चात कांग्रेस प्रत्याशी के के ध्रुव, डॉक्टर के के ध्रुव यहां से आपके विधायक बने। खैरागढ़ से थे जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के देवव्रत सिंह, इनका भी जो है हार्ट अटैक के कारण निधन हुआ और इनके स्थान पर बनी है आपकी यशोदा वर्मा, ठीक है। और यही वह यशोदा वर्मा है जिनके चुनाव सीट को लेकर के कांग्रेस ने नए जिले का आपका एक घोषणा किया था, यानी कि खैरागढ़ छुईखदान गंडई को हम एक नए जिले का दर्जा देंगे अगर हमारा कैंडिडेट यशोदा वर्मा इस सीट से विजयी होती है, ठीक है, ऐसा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा घोषणा किया गया था। और लास्ट में मनोज मंडावी जी जिनका हाल ही में निधन हुआ, ये विधानसभा के उपाध्यक्ष भी थे और इनके स्थान पर सावित्री मंडावी जो है ये विधायक बनी है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना। ये थोड़ा सा नया है, ये करंट अफेयर के मैगजीन में शामिल नहीं है। देखिए अभी जो है आपका कोई भी नया करंट अफेयर का टॉपिक नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि अब आ गया है आपका जनवरी, जनवरी और फरवरी, ये दो महीने में सरकार कोई भी नई योजनाओं का घोषणा करने से बचेगी। उसका कारण क्या है? क्योंकि फरवरी में आएगा बजट। सरकार अगर किसी नई योजना की घोषणा करेगी तो उसको चाहिए, उसके लिए सरकार को चाहिए पैसा, और पैसा जब तक अभी बजट पास नहीं हो जाता तब तक किसी स्कीम में लगाने के लिए कोई, कोई आपका सरकार के पास पैसे नहीं आ सकते। तो देखिए जैसे आपके ये मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना है, इस योजना की भी सरकार ने घोषणा करी है। इसको लागू करेगी 2023-24 से, यानी कि 2023-24 में जो छत्तीसगढ़ का बजट आएगा उसमें इस योजना का, इसमें उसमें जो है इस योजना को मेंशन किया जाएगा और इसके लिए कोई ना कोई राशि का प्रावधान किया जाएगा। तो देखिए अभी 30 दिसंबर 2022 को इस योजना को मंजूरी मिली है। ये योजना लागू किया जाएगा आपके 2023-24 में। इसका उद्देश्य क्या है? कृषकों के आय में वृद्धि करने के उद्देश्य से यह नई योजना लाई गई है। ध्यान दीजिएगा, इसका नाम क्या है? वृक्ष संपदा। वृक्ष संपदा यानी कि संपदा जिससे पैसे कमाए जा सकते हैं। तो इस मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के अंतर्गत वाणिज्यिक वृक्षों की प्रजातियों का रोपण किया जाएगा। वाणिज्यिक वृक्षों की प्रजातियों का यानी कि कमर्शियल तौर पर जिससे पैसे कमाए जा सकते हैं, यानी कि आपके क्लोनल नीलगिरी का, बांस का, सागौन का, ठीक है, डुबिया तथा अन्य आर्थिक लाभकारी प्रजातियों के वृक्ष का रोपण किया जाएगा। इसके अंतर्गत उम्मीद है सरकार को कि लगभग तीस हजार किसान प्रतिवर्ष, हर साल तीस हजार किसान इस योजना के अंतर्गत लाभान्वित होंगे। इस इस योजना के अंतर्गत सरकार ने अभी अभी जो है सरकार ने यह प्रस्ताव रखा है कि पात्र हितग्राहियों को पांच एकड़ तक की भूमि पर अधिकतम 500 पौधे के रोपण के लिए हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट अनुदान दिया जाएगा। यानी कि जो आपका अगर कोई किसान अपने पांच एकड़ की भूमि पर पांच सौ, पांच हजार पौधे, पांच हजार पौधों का रोपण करता है तो उसे हंड्रेड परसेंट का अनुदान दिया जाएगा, ठीक है। जबकि पांच एकड़ से अधिक की भूमि पर अगर रोपण होता है तो पचास प्रतिशत का वित्तीय अनुदान ये राज्य सरकार प्रदान करेगी, ठीक है। लक्ष्य क्या है इस योजना के अंतर्गत पांच वर्षों में एक लाख अस्सी हजार एकड़ में रोपित कर पंद्रह करोड़ पौधों को परिपक्व होने के पश्चात हितग्राहियों को लगभग पांच हजार करोड़ रुपए का आय प्राप्त होने की संभावना है। यह योजना की केवल घोषणा हुई है, अभी लागू नहीं हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट सिंगल वन लाइनर है, इसे ध्यान समझते हुए चलिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपका अमृत भारत स्टेशन योजना। अमृत भारत स्टेशन योजना क्या है? ये प्रदेश, ये जो है पूरे भारत के स्टेशनों को आधुनिकीकृत करने की योजना है, ठीक है। इस अमृत, इस अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत हमारे प्रदेश के रायपुर और बिलासपुर रेलवे स्टेशन का चयन हुआ है, ठीक है। ये दोनों रेलवे स्टेशन का चयन हुआ है, बस ये याद रखना है, इसमें और कोई ज्यादा याद नहीं रखना है। नेक्स्ट है जेम्स एंड ज्वेलरी कोर्स। अभी हाल ही में चर्चा में आया कि जो आपका आईआईटी भिलाई है, आईआईटी भिलाई के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल, आज का जो नया दौर है ये पेट्रोल डीजल से हट करके अब इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पे आ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक स्कूटियां आ रही है, ठीक है, बैटरी से चलने वाली स्कूटियां, बैटरी से चलने वाले कार आ रहे हैं। तो इस पर एमटेक का कोर्स कराने वाला देश का पहला आईआईटी है आपका आईआईटी भिलाई, जो कि एमटेक का कोर्स करा रहा है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पर। साथ ही साथ जेम्स एंड ज्वेलरी पर जो है कोर्स कराने वाला पंडित रविशंकर शुक्ल देश का एकमात्र आपका यूनिवर्सिटी है। तो दोनों याद रखना है, जेम्स एंड ज्वेलरी का कोर्स कराया जाता है आपकी पंडित रविशंकर यूनिवर्सिटी में, जबकि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पर जो है एमटेक की डिग्री कराई जा रही है आईआईटी भिलाई में, ठीक। नेक्स्ट है आपका ऑपरेशन विकास। ऑपरेशन विकास जो है ये बस्तर पुलिस के द्वारा नक्सलियों के खिलाफ चलाया जा रहा एक ऑपरेशन है, ठीक है। बस्तर क्षेत्र में बस्तर पुलिस के द्वारा नक्सलियों के खिलाफ चलाया जा रहा ऑपरेशन है, ठीक है। यानी कि अब जो है बस्तर पुलिस क्या कर रही है कि बंदूक के साथ साथ अपने विकासात्मक कार्यों के माध्यम से, यानी कि मान लीजिए अगर नक्सलाइट ने किसी सड़क को जो है बम से उड़ा दिया, किसी पुल को बम से उड़ा दिया, तो उन्हें मुंह तोड़ जवाब देने के लिए रातों रात उस पुल को तैयार किया जाएगा, रातों रात उस सड़क को तैयार किया जाएगा। तो यह है आपका ऑपरेशन विकास, जो कि बस्तर पुलिस जो है बंदूक के गोली के साथ साथ विकासात्मक कार्यों के माध्यम से नक्सलियों के खिलाफ एक ऑपरेशन चला रही है। नेक्स्ट है मालाबार पॉइंट हॉर्नबिल पक्षी। ये देखा गया है आपके इंद्रावती टाइगर रिजर्व बीजापुर में। ये जो मालाबार हॉर्नबिल पक्षी है ये पश्चिमी घाट में पाया जाता है, ठीक है, पश्चिमी घाट में ये पक्षी पाया जाता है और ये एक दुर्लभ पक्षी है, ठीक है, विलुप्त प्राय पक्षी है, जो कि हमारे छत्तीसगढ़ के इंद्रावती नेशनल पार्क में ये पक्षी देखा गया है, मालाबार पॉइंट हॉर्नबिल पक्षी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है राजकीय पशु जंगली भैंसों के संरक्षण पर लिखी गई विशेष पुस्तक, जिसका नाम है back from the brink. Back from the brink, back from the brink पुस्तक जो है ये जंगली आपके हमारे प्रदेश के जो राजकीय पशु है वन भैंसा, जंगली भैंसा, उसके संरक्षण पर लिखी गई पुस्तक है। प्रश्न क्या पूछा जाएगा, बैक फ्रॉम the brink पुस्तक की विषय वस्तु है क्या है? जंगली भैंसों के संरक्षण से, ठीक है। तो ये था हमारा छत्तीसगढ़ करंट अफेयर इतना, ठीक है। यहां तक का लगभग सारा चीज आपका करंट अफेयर के मैगजीन में उपलब्ध है। एक दो टॉपिक होंगे जैसे कि आपका मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना। अभी देखिए जनवरी के करंट अफेयर के लिए टेंशन मत लीजिए, जनवरी के करंट अफेयर बहुत न के बराबर आएंगे। जैसे कि मैंने बताया फरवरी में जनरली सरकार जो है ये बजट ला देती है और बजट से पहले कोई भी नई योजनाओं की घोषणा करने के लिए सरकार बचेगी, ठीक है। तो यहां होता है आपके करंट अफेयर समाप्त। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब, किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक और शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।